पेर के नीचे अठक रही है, हमारे इज़त उतरवाई के लग रहा है, एक बार तो उतर ही चुकी है, हमारे नाम क्या है, एक पर बताए कूँ, उंगली बाबा ध्यान से देखिए, इस वत्स के उंगली में ही दिक्कत है, ये भूटी ने आई है बाबा जी आप से, हमारी तो कविता संगर है से, ये गीत उध्रित है, उध्रित मतलब निकला हुआ है, कि ये जो तेरे नीले नेत्र है, वो मुझे सम्मोहित कर रहे हैं, और तू इन वस्तों में बहुती जादा विस्फोटक प्रतीत हो रही है, विस्फोटक समझते हैं, क्या कह रहे हो, दबारा जाओ, गायना चलाओ, बावादे मरिया, जिस प्रकार से हम कर रहे हैं, उसी प्रकार से कर रहे हैं, नहीं करेंगे, तो सास कहीं से जाएगी, कहीं से निकल जाएगी, हमसे मत कहिएगा फिर, तैयारी है, कर रहे हैं, सास कीचते हैं, छोड़ दीजे, सास कीचे फिर से एक ब छोड़ दीजे आप लोग मैं चे कुलफी कितने लोग खाते हैं कुलफी समी लोग खाते हैं कुलफी खाती हैं यहीं खाती हैं कभी कभी खाती हैं वह दिन याद कर लीजे जब कुलफी खाते समय आपका दाहिना हाथ या फिर बाया हाथ कुलफी के नीचे होता है तो हम इसे म कहते हैं क्या कहते हैं मोह कि जब आप कुलफी खारे होगे तो यह कुलफी खाते हुए जब आप जड़ी दिखाने के कोशी करते हैं कि कहीं गिरना जाए कहीं गिरना जाए इसे लोग कहते हैं लोग कुछ इस प्रकार है को क्रोध हो गया लोग हो गया मोह हो गया इसके बाद आती है कुछ व्यापारी समाज की बात करने की वह कुछ प्रकार है जब आप अपनी दुकान का शटर किरा देते हैं उसके बाद भी आप आगे बढ़ते हैं ताला लगाते हैं, वादिस जाते हैं, पीछे मुरते हैं, दुबारा जाते हैं, ताला लगाते हैं, चेक करते हैं, इसे कहते हैं भै, यानि कि डर, कि कहीं ताला अटका तो नहीं रहा गया, सर्दियां आ गई हैं, तो सर्दियों में सनान के प्रकार हम आपको बताते हैं, सनान से चीटे मारें अपने उपर तो इसे कहते हैं कंकरी सनान कंकरी पढ़ रही है जब आगे बढ़ते हैं एक और सनान का प्रकार है और सनान का प्रकार कुछ इस तरीके से है कि जब आप सर्दी की उस महांतों को देखते हों कहते हैं कि भी अब नहीं नहाया जा सकता और जब हम किसी नहाई हुई गन्या को छूलें और कह दें कि यह तो हमारा भी स्नान है तो इसको कहते हैं मम स्नानम द्वम स्नानम मेरा स्नान ही तुम्हारा स्नान ही मेरा स्नान है और क्योंकि यहां पर अब सर्दियां आ है और सर्दियों के मौसे में सबसे ज़ाइधा लोग क्या पसंद करते हैं रजाई जब आप रजाई में सुझा शुबह ना निकले जब आपकी माता जी आए और आपको तो टेंडे मार कर भगाएं तो इसको कहते हैं माका दुलार माका लगाऊ आपको बताते हैं सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज बताइए दुनिया में सबसे ज़्यादा तेजी से कौन सी ऐसी चीज है जो चलती है उड़ती है अगांग चार बताओ पुत्री हवा वो अभी भी सोच रहीं कि पुत्री बहुती है शौक में है कौन सी ऐसी चीज है जो सबसे ज़्यादा तेजी से चलती है आती है उड़ती है कोई बताना चाहेगा हवा कहते हैं लोग बिल्कुल ही गलत है देगी जो जवा मैं दोगा आपको बहुत ही मज़ा आएगा कुछ और कार और पैसा ठीक है money minded लग रहे हो इसलिए खुद नहीं पहनी किसी और बच्चे को पहना के बेज़त कर दिया आपने तो हम आपको बताते हैं कौन सी ऐसी चीज है जो सबसे ही ज़्यादा तीवरता से जलती है ऐसी चीज का नाम है जब आप परेशानी कर रहे हो शैतानी कर रहे हो तो आपकी माता जी के द्वारा फेटी गई चपल के रफ्तार सबसे ज़्यादा होती है वह रफ्तार सबसे ही ज़्यादा होती है तो उस रफ्तार से बचके रहना है और देखिए उंगली बावा के साथ में रहते हुए इस वत्स की उंगली ठीक हो गई